जस्यास्ति भक्तीर भगवती अकिंचनार सरवगुन इस्तत्रशुरा समा सते सुराहा हरो अभक्त स्गुतो महदगुना मनो रते नसतो धवतो वही सिसिल भक्ति शिद्धान तो सरश्वती गुस्वामि ठागुर पहपाजी ने बताए हरी शंकितन करते करते हमारा सरी छूट जाए इसी में परम्मंगल है हरी कथा हरी कितन करते करते अगर हमारा सरी छूट जाए इसी में चरम्मंगल है किसी भी हालत किसी भी अवस्था में हरी भजन को नहीं छोड़ना हरी भजन छोड़ देने से सारे अमंगल आपको घेर लेंगे बास्तवी बिचार ये है जो गुरु वेशनव छोड़के कृशी का हरदय में सुद्ध गुनावली का कोई दर्शन नहीं होता सुद्ध गुरु वेशनव का अंदर जितना साले सुद्ध गुनावली रहता है बाकी आम अदमी का अंदर ये संभब नहीं मनो रथे नौसतो धवतो वही तमाम दुनिया क्या कर रहे हैं बले मन की जो रत है ये रत में सवार होकर मन की जो रत है ये रत में सवार होकर तमाम दुनिया दोर रहे सब्दो स्पर्षो रूपरस गंधो पांचो समान है पांचो विशय है जिसका पीछे तमाम दुनिया दोर रहे ऐसा कोई भी प्राणी नहीं है जो दिखाई परे कि ये पांचो चीजों का पीछे नहीं दोर रहे एक सुद्ध गुरु विश्णव छोड़के सब अई पांचो का पीछे दोर रहे सास्त्रों में इसको बोला गया इसका नाम है पांचाल खेत्रो इसका नाम है पांचाल खेत्रो पांचो भोगने वाला जो चीज है ये सब मिलेगा इधर इन चीजों में भाग रहा है जब तक बिसवय में भाग दे रहेगा मन तब तक हरी भजन का कोई बाती नहीं पैदा उता संबब नहीं और शुद्धो बरिष गुरु वेश्णव का अंदर जो गुनावली है वो गुनावुली बाहरी किसी बाहर का अदमी का अंदर संभब नहीं है अकिंचना भक्ति जिसका अंदर में है अकिंचना भक्ति का मतलब अकिंचना भक्ति का मतलब एक सब्दों में बोला जाए तुमी तो आमार आमी तो तुमार की काज अपर अधने बस हो गया ये सब्दों को बैखा करो तो इसका अंदर में पूरा डिटल्स आ जाएगा तुम हमारा हो हम तुमारा है ठाकुर जी ये संपत्ति और किसी संपत्ति का कोई ज़रूरी है नहीं ठाकुर जी को ही संपत्ति मन के जिन्देगी में भजन कर रहे है पूरा जिन्देगी वो अकिंचना वक्ति निस्किंचन वक्ति जिसका कोई संचय नहीं है किसी विशय का उपर वरोशा नहीं है इसको निस्किंचन मुला जाता है सिलपरिखित महाराजी का जनम प्रसंग में कालकुष बताया था और हरिकाथा सुनते सुनते किर्थन करते करते अमारा सरी छूड़ जाए ये बात तो सिलपरिखित महाराजी का जिन्देगे में जद परिख्षी तो सक्षी सवणगतो मुक्ति उक्ति कतने आप तुम उधारन चातेओ को देखलो परिख्षित महाराज को देखलो कैसा है परिख्षित महाराज संकीतन करते करते हरी का था अफिर अपना सुरीर को छोड़ दी इसी में परम मंगल की बाते हैं परिख्षित महाराज अभी काल चर्चा हुआ था काल इस तक चर्चा हो पाए कि जुदिश्चिर महराज आजी पांच पांड़क सारी चले गए राज्ज राजधानी को छोड़कर और महराज परिक्षीत जी को राजगद्धी पर बैठा कर चले गए राजगद्ध साथ सिंगासन पर बैठा आए अभिशेक करवाए मुझकू डाले और फिर उसको उहां का राजगद्धा बना के फिर सब चले गए उपनिशत देखो बेठ का विचार देखो उपनिशत देखो पहले जमाने में ऐसा ही हुआ करता था आएगा देखो पुर्शंगो जितना सारे पहले का राजा है महराजा है कितना बड़ा बड़ा आदमी सब समय आने से अपना सारे जुमिधारी जुमिधारी सब सौप के फिर चले जाते थे साट साल की उमर तो कमपासर ही था पहले जो साट साल का उमर हो गया तो रहना ही नहीं समसादा पूरा एक हंड़ेट परसंद आप तो यह सब वीचार नहीं है उपनिशत देखो उसमें साट साल हो गया तो कोई कुछ भी हो जाए बस वो चले जाएगा बान प्रस्ती होके चले जाए नियम था पहले आज का लिमन नियम नहीं कुछ नियम नहीं अब उसका बात सन्यास से लेने का इच्छा है तो सन्यास भी ले लेते थे पहले का यह न कितना भी राजा देखो परिक्षित का बात छोड़ो अब जितना राजा देखो जुदिश्चीर महाराज वो देख लिया बाकी देख लो सारे जितना सारे देखोगे सब भरत महाराज आएगा प्रसंगा आएगा सारे ये सब जो महाराज लोग है सब पित्व महाराज भी अमरिश महाराज सारे समय आने से अपना राज्यो राजधानी को छोड़ कर बस चले जाते हैं ऐसा नहीं होंता है ऐसा ही है बाद में परिक्षित महाराज जो राजगुद्धी समालना सुरू कर दिया बरा सुंदर राजा ये कैसे संबब है हम लोग का अंदर ये क्वेस्चिन आना चाहिए कि हमारा घर में पांच मेंबर है पांच मेंबरों में एक मेंबर दुसरे का बाद सुनते ही नहीं पिता जी का बाद कुण सुनता है सुनते ही नहीं समाज में देखो अवस्था अववस्था फैले हुए है कोई किसी का बाद सुनता नहीं लेकिन ये कैसा जादू है कि सब्तो दीप अधिपती पित्व महराज जी पूरा तमाम पृथिवी का अधिश्वर राजा साथ दीप का अधिपती पित्व महराज अंबरिस महराज आप चिंता होनी चाहिए कि कैसे संभव है ये सब राजा जो है सारा पित्वी को कैसे कंट्रोल करते थे अब हमारा घर में दो मेंबर है तिन में वो उस मानता नहीं बीबी घिना करता है सामी को सामी घिना करता है बीबी को दूसरा जगा जाता है अब आवस्ता फैले गए कोई कंट्रोलिंग नहीं पहले जितना राजा था वो उस्तों उल्लावज का कितना पावर था इसका पीछे कारण क्या है हमको अगर कोई पूछे कारण का कैसे संबब था 207 संगस्था का स्थापना हुई 200 में सांथी आई किया उन्हें कुछ नहीं है आएगा नहीं न क्योंकि वो जो 207 संगस्था स्थापना किये एक-एक उसका मेंबार का विचार देखो उसका घर में सांथी नहीं उसका जो डिरेक्टर है 207 संगस्था का डिरेक्टर जो है ओ डिरेक्टर का घर में बीबी दूसरा जगा चला जाता है लड़की दूसरा जगा जाती है अपना घर में कोई सांती नहीं तो दूसरे का सांती कैसे लाए पहले तो अपना जिंदेगी पे वबस्ता करो हम हर भक्तों को जहां मटमंदी रहे सब जगा हमको दूसमन समझता है हम एक ही बात बोलता है try to get control over your character I mean mind पहले चरित्रो ठीक करो सभाब ठीक करो मन को ठीक करो फिर भक्तों बानना भक्तों बानना बाद में भक्तों कोई मामुली बात नहीं है हम यह बिंती करता है पहले ठीक करो सब उसका बात करोगे सब सादू संगोंने से सब होया था लेकिन करता ही नहीं साथ उसंगू तो ये जो बात है कैसे संभव था परिक्षित महराज, अंबरिस महराज, पितु महराज, जनब महराज इस सारे जो है पूरा तमाम दुनिया को जो कंट्रोल करते थे इसका पीछे कारण क्या है? हमोरे एक ही कारण है, भक्ती था, अनन्न भक्ती, खिर्दय में, भक्ती जो है यही सक्ती आप सोस्ते हो को सरीर का ताकत है, पैसा का ताकत ताकत नहीं है भक्ती जो है इसी को सक्ती बुलायता है, बास्तप सक्ती यही है भक्ति के द्वारा ही भगवान बस में आ जाता है पूर्या दुनिया का बात तो छोड़ो स्वयंग भगवान अनंत गटी ब्रमान्ड का मालिक उभी बस में आ जाता है अहम भक्त पराधिन मतलब क्या हुआ तो साक्षात भगवान जो कौन कंट्रोल करे उसको अनंत गटी ब्रमान्ड का मालिक उसको कंट्रोल में ले आ जा सकता है संभव है लेकिन भक्ती होनी चाहिए भक्ती नहीं है तो कैसे हो ब्रजवासिलों का कितना पृति है जो कृष्णों को दर्शक करने के लिए जद्धप्य समाधिश्व इद्धरप्य पस्वती नतबो ये जो कितन करते हो ये जो कितन करते हो रुपकुस्नाहिपात का दर्शन ही नहीं होता ब्रम्हासंकर आधी और आए जो भगवान से किष्ण का साथ ब्रजोगोपियों का कितना सुन्दर रिलेशन गौलवाल का जितना सा गौलवालक है शब किष्णों का साथ खेल कुल करता है ए तू हार गिया हमको ले ले अभी कांध में ले लिया किष्णों उसको कांध में चड़ाया और अपना पैर दे के किष्णों का बक्ष में ऐसा ऐसा कर रहा है पैर दे के किष्णों के ऐसा ऐसा कर रहा है सोचो क्या बात जो दोस्त है भगवद में हैं बना बना के नहीं कहे रहे हैं लिखा है भगवद में सिदा मेन पराजितहा स्रिधाम स्रिधाम बुदे हार गया तू ऐसा तो नियुन था तू हार गया चल हमको लेके चल उतना सक तो हार गया तो ठीक है हम हार गया तू आया उपर में चड़ा लिया हो जाना सुरू कर दिया स्रिधाम पैर दे कैसा है सकाना था माथा में बजा रहा है ऐसा ऐसा किष्णो को साक्षाद इसका नाम है किष्णो तो ये भगवान का जो भक्ति है माराज एक बूद अगर कोई भक्ति चाक ले और मरते दम तक तो छोड़ो मरने का बाद भी छोड़ेगा नहीं सुना ए रूपगु स्वामी जी को सिमन महाप्रभू इलेहवाद में बैठ कर इस रूपँ सिक्षा रूपगु स्वामी को सिक्षा दे रहे है तरह तरह के बिचार भक्ति का जो एक एक तरह तरह के बिचार पेस कर रहे है प्रस्तूत कर रहे है और इसमें सुक्ष्म बिचार है भक्ति भी एक किशिम का नहीं है हनुमान जी की भक्ति पांच पांड़ों का भक्ति कुंति देवी का भक्ति उत्तरा का भक्ति सारे एक है क्या ब्रजवासी का भक्ति उक्रु भगवान का भक्ति उक्रुर जी का भक्ति उद्धव का भक्ति सब एक है एक नहीं है नाम तो भक्ती है लेकिन तरह तरह की भक्ती की विभाग है segregation इसका जो टेस्ट है इसका जो sensitivity है सब एक-एक अलग-अलग सा विचार है भक्ती का एक-एक fine sensitivity है एक-एक तरह-तरह के टेस्ट है ललिता का भक्ती विशका भक्ति, राधराणी का भक्ति, चंद्रवली का, सब अलग अलग है, सब टेस्ट फूल है, और किष्णो ये सब भक्ति को टेस्ट करता है, कैसा है, अभी चाक्ये देखे इसका भक्ति कैसा है, और साक्षात कृष्ण बस्थू, साक्षात वही किष्ण, वही किष्ण, स्रेकिष्न चाइटन वही स्रेकिष्न इले हवाद में गंगा का किनारे बैठकर रुपकुthat स्राइइ पाज जी को इस भक्ती का बारे में भक्ती का कैसे सुद्ध भक्ती का बारे में भुत सारे वोदेस कर और अंतिम में बढताए रूप हम अनंत समंदर जो है किष्ण है अनंत रूप रस का समंदर किष्ण है अनंत रूप रस का समंदर और समंदर का किनारे खड़ा होकर मैं एक बूद तेरे को चका रहा हम है रूप सुन लओ ये जो अनंत किष्ण है अनंत रूप रस का समंदर है अनंत रूप रस का मैं ये सागर की तट पर खड़ा होकर एक बूद ओ अमरित लेकर रूप को बोला रूप तुम थोड़ा चाक लो जबान भेंदे देख ऐसा बोला हम तो पूरा बोल नहीं सके ऐसा करके रूप का स्वामी को दिख दर्शन कराए आप बोले हमारा संभब भी नहीं है ठीक है चलो रूप बोले तो आपका चरण जो है हमारा मस्तक पर दे दो तो भक्ती का जो भिभाग है ये सब बारे में हम चर्चा करेंगे लिखेंगे अगर कीपा नहीं करोगे तो हम मापरभू आशिरवात करके बले रूप तुम जाओ जब जब जो कुछ करने का विचार मन में आए तब उसी बस्तू को बस्तू का स्पूर्थी हो जाएगा मापरभू कह रहे हैं कि जब जो चीस लिखने का तुमारा इच्छा होए तब किष्णो तुमारा हरदय में पूर्थी करा देगा कोई चिंता नहीं जाओ लिखना सुरू कर दो सुनातन गुसाई के बोले जाए सुर्थी सुर्थी को लिखो इस बारे में और रुप गुसाई के बोलो भक्ती का तर्तम बिचार या प्रस्तूत करो जाओ तो दुनिया जगदवास्ती को पता चले कि भक्ती कैसा चीज है अनन्न मैं चीज अभी परिखित महराज जो है राजगद्दी पे बैठे हुए हैं पूरा तमाम जुगया तमाम दुनिया उसका उसका चरण पर चरणों पे सर्जुकार है इतना बड़ा राजा है धार्मिक है भक्तिमान है सबसे बड़ा चीज भक्तिमान है और अभी स्वनकादिर जो है सुत्यद्व को स्वामे कह रहे हैं कि जब भगवान स्किष्णों नित्यद्धाम को चले गए इस जगत को छोड़कर जुदिष्टिर महरायादी तो फिर भी चले गए सब पांच पंडब सब चले गए और उसी वकत जिस समय भगवान स्किष्णों इस जगत से नित्यद्धाम को चले गए उसी समय इंस्टैंट कोली कबजा करने के लिए आया इस जगत में किष्णों जिसी वकत किष्णों इत्यद्धाम को चले गए उसी टाइम क्या हुआ उसी टाइम तुरुन कली कली बदमास कली आये यह जगत पर कबजा करने के लिए इतना बदमास है जब तक किष्णों पुस्तित थे किष्णों का चरण तो कुछ कर नहीं पाए आब बदमास और निपो लिंग धरम सुद्रम घ्रंतम गोमी थुनम पदा और यह कली दिग बिजय करने के लिए निकला उसको मालूम नहीं है कि परिखित मारजा भी भी है इतना बोका है आब वो क्या-क्या निजो निजो ग्राहो जसा बीरह कलिम दिग बजय दिग बिजय कचित निपो लिंग धरम सुद्रम घ्रंतम गोमि थुनम पदा गोमि थुनम मतलब एक भृषव एक भृषव है और एक गोम आता इत दोनों को जाके पैर देकर लाती लगाता है दूम-दूम करके ऐसा गोमि थुनम पदा लाती लगा रहा है और निपो लिंग धरम राजा का बेस बनाया, है तो सुद्र, कली तो सुद्र है ना, और सुद्र का बैक्ख्या क्या है, जो सोग करता है, जो लोग हर बकत सोक करते रहते हैं हमारा जिन्दे के विए नई वान होए वो सोक करते है हर बकत उसका अंदर में एक anxiety है, सोक है अफसोस है वो शुद्र है ये नियम है और ये जो कली है कली शुद्र है कली का नाम कली ऐसा है कली का प्रभाफ से जगत में एकदम पाप छा गया है कली का कली अभी 5000 साल हुआ है कली आया 5500 भी होगा नहीं ये जो कली है ये अभी कली इतना प्रभाफ बिस्तार किये ये मानों की जीना संबब है चार ओर कली का प्रभाफ एक दुसरे का साथ लड़ाई दुसरे का संपत्ति के हरब कर लो दुसरे को धोका दे दो मार खून करो हिंसा करो विद्वेश करो यह चलते रहता है हर बकत चलते रहता है यह कोली का प्रभाब है कोई कारण नहीं है भाई भाई में लड़ाई लग गिया है हरी इपाप भी बाउ दोस्ट दोस्ट में लड़ाई लग गिया है लूम दाम सिला भाक्तिवला तुट्टू गुस्टिमार कहते हैं हम भी कहते हैं बले आजकाल इस जमाने में संतों लोगों में भी कली प्रविस करेगा अगर ठीक ठाक भजन ना करे तो सही भजन करे तो कली नहीं प्रविस कर पाएगा कली प्रविस नहीं कर पाएगा जब तक भजन करेगा लेकिन अगर भजन ना करे तो उसका अंदर में कोली आएगा फाइटिंग होगा इसका कारण बल इसका कारण हम बताएंगे क्यों बले परिखित माराज का जो प्रशंग है आएगा अभी परिखित माराज कली को क्यों नहीं मारा इसका प्रशंगा है हम इसमें उत्तर दे देंगे क्यों सादू संत्व में भी कोलिया आना सुरू कर दिया क्यों बल अगर भजन ना करे तो अगर साब्धान है हर बकर एकदम जैसे हम मुदारण दिया था ना एक कैला को आँख में डाल के रखो तो हर बकर एक एक कैला का टुकरा को कैला का टुकरा को आँख में डाल के रखो तो काला पन चला जाए हर बकर लाल लोहे का टुकरा काला है आँख में डाल के रखो तो लाल है तो जब तक आँख का साथ संबंध है आँख में आँख का अंदर है तब तक लाल है लेकिन उसको निकाल कर ब शीर सी कला पना जाए ऐसा ही जी वात्मा सारे जीवात्मा है जब तक गुरु वेश्णा ओका साथ गुरु अएसा बड़ा बाड़ा संथ महात्मा यह जो सादू संत है जोड़ जवस्ती पकरके रखना छोड़ना नहीं छोड़ोगी तो बियास हो गया उसी टमाय तुमारा दिल कली ग्रास कर ले कोई नियम, कोई उपाय नहीं उपाय नहीं अब कोली का प्रभाब के द्वारा एक दुसरे में लड़ाई लग जाएगा एक दुसरे का संपत्ति को हड़ब कर ले और सादू संदो का तो नियम ऐसा है कि एक पैसा भी कोई सादू संदो का हरन करने का वीचार मत करो जगनात दस बबाबजी महानत बोले एक पैसा चला की करोगे तुम्हें एकदम खतम आँख जैसा है इसका उधारन भागवान से किस्वा स्वायम दिया धारिका में पोता लोग खेल कुट करते हैं उससा पमन दिया एक पैसा भी कोई गुरुवेश्णवः का हरन कर लिया उसका हाला बहुत खराओ है जलके से सयस्वaving उसका इम्बत नहीं जगनात दाज बाबाजी महाराज ने बहुत पहले इसको लिख दिया कि जे सादू गुरु वैश्णव का एक पैसा भी हरन करने का कूशिश मत करो जर जगत का जो चोड है बदमा से कभी इसका मंगल हो सकता लेकिन जो गुरु वैश्णव का एक चीज़ भी हरन करे उसका कोई मुआ मुश्किल है जो भी है अभी देखो कली प्रभाब बिस्तर कर रहा है कोदी कोली अपने को समझ के रखा है कि हम किंग बन गया हम राजा मस्त एक दम और दिगविजय करने के लिए निकाले हैं और कली जो है राजबेस पकर लिया राजबेस ले लिया करके जा रहा है जहां जहां धर्म का प्रभाव है तहां तहां जाके एक लाट लगा रहा है ऐसा उसका भीचार है जहां जहां धर्म का भाव है जहां सादू संत है नाम है भीचार है सुद्व नियम है सारे जगा कली जाके कली विनास कर दें कली टिकने नहीं देंगे शुद्ध आचार में कौन है बोलो अपना सुद्धता जो है वही बज़ा उसको ही मेंटेन करना मुश्किल है तो क्या करें फिर अब इसलिए परिखित महराज क्यूं कोली को नहीं मारने से अच्छा होता कोली को मार डालते तो अच्छा होता ये प्रश्ण किया बले इधर सनोकादिर इससी प्रश्ण करते हैं कशो हेतोर निजो ग्राहो कुलिम दिगविजय निपहा निदेवो चिन द्रिक शुद्रो को असो गांग जोपता अहना बल्चें ये जो कसोवा है तो किस कारण कोली को खतम नहीं किया कोली को खतम कर देते हैं तो समस्षा का समादान हो जाता लेकर कली को खतम क्यूं नहीं किया कसो हेतोर निजो ग्राह कुलिंग दिगविजय निपो ये जो कोली दिगविजय करने के लिए निकाला है और यहां समकादी रिष्टी प्रश्ण का रेक कोली को शासन क्यूं नहीं किया मारा क्यूं नहीं मार देत हो था अच्छा होता इसका उत्तर दिया इसका उत्तर दिया बले देखो ये परिखिद माराज जो है इसका बारे में सास्त्रों में बताया गया भागवत में जे परिखित महाराज कोई साधरन अदमी नहीं है परिखित महाराज का बारे में बताया गया कि वो सारंग इव सारभुक सारंग इव सारभुक बला महाराज महाराज इसलिए नहीं कि परिख्षित महाराज बड़ा महाभागवत है और सारं गई वो सारवोग बैशनुब जो है परमंख्सो जो है दोस नहीं धर्सन करते सब का अंदर में गून ले दो परमंख्सो बित्ति क्या है? परमंख्सो बित्ति है जैसे दूद और पानी मिला दोगे तो दूद को ले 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 हैं पानी रह जाएगा दुनिया में कोई भी प्रानी नहीं है किसी का अंदर ये खमता नहीं है ठाकुर जी का क्या खेल है ठाकुर जी एक मात रो हंशो का परहंशो का अंदर ऐसा खमता देदी ये दूद और पानी मिला के रख दो दूद को ले लेंगे कैसा संभव है ऐसा पावर है कैसे संभव है ऐसा परमांग्षब बृत्ति वाले जो गुरु विश्नव है ये एगारस कंद में चर्चा आएगा गैन निष्ठो बिरोक्तो वा मदभक्तो वा अनपिक शकहा सा लिंगानम आस्त्रमम स्तेक्ता चरेद अभिदी गोई चरहा ये क्या है आएगे परिक्षित महराज तो महाँ भागवद है ही है भागवद में चीन चार जगा लिखा हुआ है और फिर भी राजा का बेश में है तो राजा का बेश में तो क्या हुआ किसी भी अवस्था में रहे अमरिस महराज, परिक्षित महराज पित्व महराज किसी भी अवस्था में रहे जनक महाराज क्या रा जनक महाराजा की अवस्था में लेकिन जनक महाराज की मापिक तत्तक ग्यान आज तक पैदा नहीं हुआ जनक महाराज तो राजा है राजा है ना लेकिन जनक महाराज को ऊपर कोई तत्तक ग्यानी है ये सूखदेब को स्वामी को परिक्षा के लिए जौनक महराज का पाज भेजा गया था मालूमी नहीं किसी को ये सब बहुत सुन्ध और प्रसंग है क्योंकि जगदवासी आरोप लगाएगा जी ब्याजदेब को समी बड़ा भड़ु चालू है अपना लड़का को ही भागबत सिखाया किसी को तो सिखाया नहीं आरोप लगाएगा अपना लड़का को सिखाया तो ब्याजदेब को समी सोचे कि ये आरोप लगाने का पहले क्यों ना ऐसा हो जाए कि हम लड़का को भेज़ दे किसका पास जनक महराज की पास जनक महराज से इस सर्टिपिकेट लेकर आ गया है तो उसका पास हम सिखाएंगे जनक महराज का पास गया जनक महराज बहुत परिक्षा लिया परिक्षा का पास स्टैम दे दी बले ये 100% पास हो गया ये है ही है हमारा परिख्या लेने का अपर कुछ नहीं ये जनम से बिरक्त है तब परिख्यत महाराज क्यों कोली को नहीं मारा कोली को क्यों छोड़ दिया बहले इसका कारण है राजा जो है परिख्यत महाराज सार। सार। सारंग मतलब सारंग कोन है जो ब्रहमड है फूलों से साइद मधू को ले लेते हैं है बोमरा मधू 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 मख्य जाके धेर धेर मधू पान करते हैं मधू को लेकर चाक बनाते हैं है न और ये परिखित महाराज का तुलना दिया गया कि सारंग ये वह सारभू सारंग ये ये कलिकाल बड़ा खतनात काल है, सर्व साधन, कोई भी साधन करो, भजन करो, उसमें बाधा आते रहें, कालहा कलीर वलेना हैं इंदियो बईरी वरगा, इस लोक है, हम चर्चा करेंगे कभी, कालहा कलीर वलेना हिंदियो बईरी वरगा, भक्ति पत इहो कंट क कोटी रुद्धो, हाँ हाँ कोज आमी की महाम करो नी, करो मी, चैतन्य चन्य जोदि नाद्धम की पाम करो से, जोदि अगर चैतन्य महाप्रभु अपना चरण का अवलमन ना दे दे भेला, चैतन्य महाप्रभु को चरण क्या भेला है ना, चैतन्य चरण का जो पार्षत लोग है, सादू संतु है, चोईतन्य महापवु का चरौनों में भ्रह्मन करने वाला गुन-गुन करने वाला मुधुमख्खी जो है चोईतन्य चरौन कमल से मुधु को पान करने वाला सीच चोईतन्य पदाम्भुजो मदुपयव्यो नमो नमहा कफन्चित अस्रयाद ये साम साउपी तो गुंद भाग भवेत काल चर्च आवगा नहीं तो साइन का लिए आज हालत में हमके पथम पहला सकंद खतम कर नहीं है नहीं तो होगा नहीं बहुत ताइम कम है अनन तो खथा सागर है जो ये कली जो है कली सर्वो साधन का लिए बड़ा खतनात है बाधक है लेकिन कली में एक गुन है जो गुन कमाल की गुन है बले कली का अंदर में इतना दुरगुन है फिर भी कली का अंदर में एक गुन है किर्टनाद एवा किष्णस्वा मुक्त संग परम बजित एक मात तो संकीतन के राही तुम्हारा सारे सिद्धी हो सकता सारे कलो तत केशवकितनात इस अब विचार है कृतेज अधायतो विष्णू तेतायम जजते मख़ई और दापरे तत परिचाड़ जयाम कलो उतत हरिकितनात किश्टकितनात तो कलिकाल में यह सुवीदा है कि कुछ अगर संकीतन करते-करते तुम्हारा सरी छूट जाए तो अच्छा है इसे बात को उठाया था पहले है कलिकाल केवल नाम अधारा समर समर जिव उतरहि पारा कलिकाल में नाम छोर कर कुछ है ही नहीं दूसरा साधन करने जाओ सारे साधन का अंदर कुछ ना कुछ दोस निकलेगा बिशुद्ध साधन हो नहीं पाता है बहुत मुस्किल है और कलिकाल में लिखा हुआ है कलिकाले नाम रुपे किष्ण आवता है नाम रूप कृष्ण नाम हर जुग में नाम का साथ हरीप पुस्तित था बिसेश करके कली इसका मतलब यह मत समझो सत्तो जुग में अगर कृष्ण बोले तो इसका अंदर क्या कृष्ण नहीं है ऐसा नहीं हर जुग में बिसेश करके यह कली में क्योंकि सब जीब दुरवल जीब है इतना दुरवल जीब है इन लोग के लिए भजन करना बहुत मुसीवत है बहुत मुस्किन इसले ये सुविदा दिया गया कलिकाल के लिए छुटकारा है ये केवल संकीतन करो और नाम करते-करते हो जाएगा तुमा कलो उततकेशवकिर्टनाद अगर कितन का बहाना करो तो और मुस्किल हो जाए कितन नहीं किया वहला हम तो कितन कर रहे बाकी से बहान नहीं करे तो मरेगा ऐसा नहीं जिवो को सही बात बीचार लिखाया कि हमारा जो भजन है कोई भी भजन सादन में जो भजन अंग है कुछ भी अंगों का सादन करो तो उसमें अगर संकितन ना रहे तो यो कर्म हो जाएगा जदपी दूसरा सब भजन अंगों का जाजन करना है करना तो है ही है लेकिन संकितन संग्जुग देकर का संग्जुग ये संकित्वन के द्वारा करना है संकित्वने नई वो क्रिये तो संकित्वन के दारा करो रुसी करने जाओ तो मन में कित्वन करते रहो नाम फूल की माला करो उसका अंदा में ठाकुर जी का नाम करते रहो कुछ करो कलेक्शन में जाओ ठाकुर जी का नाम करते रहो अगर ना करोगे तो कर्मी बन जाओगे कर्मी कर्मी देखने में कर्मी और शेवक बहारी दिश्ची में एक है तुमी रोसी कर रहो ओभी रोसी कर रहो बहारी दिश्ची में देखने में कुर्वी और भक्तों में बाहर में कोई पत्त कुत है ने सिफ बित्ती में बित्ती जो है अंतर के बित्ती है इसी में फड़ाक है एक बैक्ती सुबे में तंखा लेकर रोस्ती करता है हां उसका कर्म हो जाता है और रात को एक ब्यक्ति भक्ति और रोसी करता है उप्रेम के द्वारा उसका भक्ति हो जाता है तो भक्ति और करम जो है भारी दिश्टे में देखने में एक है अंतर का जो विर्ति है उसी का उपर इडिपेंड करता है नहीं तो कन्फूस्ट हो जाओगे मुश्किल तो कली काल को मारा नहीं इसलिए कि कली का अंदर इतना दुर्गुन होते हुए भी इतना सुंदर एक गुण है जो कुली को मारे तो मुस्किल है कुली को मारा नहीं छोड़ दिया ठीक है और ये जो कुली है कुली एक बाती है कली परिख्षित महाराज के सरन में गए जब परिख्षित महाराज को खबर चला कि कली राजविस बना कर गो मिथून पर अत्ता चार चार और बदमासी कर रहा है अपना प्रोवाप को भिस्तार कर रहा है तो महाराज कोली को सासन करने के लिए गए अपना तरवाल को उठा आए वर काटके फेक देंगे कहा कौन है तू? राजविस लेकर गउमाता को एसता कष्ट दे रहा है कौन है बता? बोलके हैसा जब तरवाल खुला तो कांपते कांपते कली क्या किया अपना बेस को फेक दिया और चरण में गिर गिर गिया बला हमको राजा बचाओ हाँ आपका सरण में है खत्रियो समाज का ये नियम है जो सरण में आए उसको बद उचित नहीं है जो सरण में आ जाए उसका लिए उसको बाद करना उचितने ये खत्तियों का नियम है तो बाद करना छोड़ दिया वले एक काम करो इधर से चले जाओ हमारा राज्यो राज्धानी से दफाओ जाओ तो तो कोली वले महाराज हम कहां जाओ हमको तो एक जगा दो तो तमाम दुनिया में जहां भी देखिया आपका ही प्रभाब है आपका राज्धानी कहां है कुन सी जगा ऐसा है कि आपका राज्धानी नहीं है आपका राज्धानी नहीं है तो तमाम पृतिवी तो आपका राज्धानी है तो हमको एक तो जगा दो हम तो बदमास ठीक है एक जगा तो दे दो जहां हम सांती से रहे ऐसा करके जब कस्तम च्छरने लोके हाँ बलाद हंसी अबलान वली नरोदेव सी वेशेन नौट बाथ करमना अदीजो तू दीजो का तू राजा का बेज बनाया हाँ हमारा सरन में जो प्रजा लोग है सारे दुनिया हमारा सरन में है और ये हमारा सरन में जो रहता है उसका कोई कोई समस्था नहीं है किसी का हिम्मत नहीं हमारा सरन में आये हुए आदमी को डर दिखाए तू कौन है ऐसा करके हाँ जब सासन की आर जस्तम कृष्णे गाते दूरम सहो गांडी बदनना बले ये जो तू सोचे कि कृष्ण चला गया और जुन चला गांडी बधारिक जो और जुन है वो चला गया अतह इस जगत में हम जाके कुछ भी कर सकता ये गलत बात है हम अभी भी है तो ऐसा करके जो सासन की तो क्या हुआ वो सरन में आए तो ये जो गोमाता है गोमाता कौन? परिखित महाराज जो गोमाता का पूछे वाप कौन है? बाद में पता चला कि एक गोमाता जो है धर्ती देवी और वरिष्व है जो विजार बुख debt वरिष्व है वो है धर्मो धर्मो का चाख पाद है एक पैर में अभी धर्मो खड़ा हुआ है इक पैर इसका दर्शन क्या है? बिचार क्या है? महाराज एक पैर का जो बिचार है ये इसलिए तौपो सौचो दया सत्यम इती चार पाथ था धर्मो का चार पाथ था ना धर्मो का चार पाथ है और चार पाथ आस्ते आस्ते खतम होते होते अभी एक पाथ है तौपो गया, सौचो गया, दया गया सत्तो फिर भी है वो भी जाने का चक्कर में है और ये जो है अभी इसलिए अधर्म का तीन पेर तो एकदम खराब हो चुका इसलिए एक पेर में किशी भी हालब मुश्किल से खड़ा हुआ है ब्रिश्व ये दर्शन इसलिए है कि धर्म का जो चार पाद है तीन पाद नस्ट हो गिया किशी में मुश्किल से एक पेर से खड़ा हुआ है ये वीचार है और ये जो सासन किया सासन करने का बाद बले तुम चले जाओ हमारा राजजराज आएट तो बोले महाराज ये एक स्थान तो दे दो तो हम कहां जाए भले ठीक है एक काम करो तुम्हें चारो जगा तुमको हम दे देते हैं उचारो जगा तुम रह सकते चारो जगा चारो जगा कौन सी चार चार जगा चार जगा दूतम पानम स्त्रियो सुना स्त्रियो सुना यत्रा धर्मा चतुस्टेयोह एज़ दूतम पानम स्थ्रियोह सुना यत्रा धर्मा चतुर विदहा ये चारों में सभाविक कली रहता है रहता है ने? एज़ दूत दूतमाने जुआ खेलना उसमें तो कली रहता ही है दूत तो है पासा खेला ये भी डिंजरस है रेकिन राजा का नियम है पासा खेलने का थोड़ा भीधान है पासा का चक्कर में क्या हो गया था पांच पांड़ों को हिसाब लगा हरी बाप बाप बहुत सारे कहानी है पासा पासा जो किश भी है यहां तक भी तुम जो lottery का ticket लेतो यह भी जुआ है lottery का ticket मत खरीदो यह जुआ है it's a kind of जुआ gambling but authentic यह सरका authentic नहीं है हाम तो authentic ऐसे बोला कि सरकार ने उनमदर करके रखा कौन सरकार तो बोका है एक तरह बोले दारू पी ना माना हैं दूसरा तरह एसा है न गवर्मेंट यह पीछे से दारू का लाइसंस दे रहा है अब बोले दारू भी न माना है ठीक है कौन मानेगा तुम्हारा बात जव जुआ मात के लो अब खोदी जुआ का पर्मिशन दे दिया पुस्चिमंग सरकार का हर जगा लोटरी हो रहा है यह भी जुआ है तो जुए में जो जुए के अंदर में कलीकस्तान है जो खाना पीना जो पैसा मठ में आता है तुम अगर इसका सुद्धी का परे में चिंदन नहीं करोगे तो तुमारा भजन नहीं होगा बक्ति में ठगर का कहना है क्यों भजन नहीं हो रहा है क्यों इतना चंचल है परमुचारी लोग सन्या से लोग क्यों क्या कारण है इसका कारण यह ही है कि आ रहा है उसका जो प्यूरिटी उसको चिंदन नहीं भक्ति में ठगर करो अगर तुमारा पास आएगा वो तुमारा टेंशन तुमारा अंदर में एकदम खतनना देगा कली का पहिशा और यहां जो है देखो एधर चारो जगा दे दिया कली को दे दिया क्या क्या अबर्थितो हमको महराज रहने का जगा तो हम भी आपका प्रुजा बनके रह जाएंगे ठीक है अबर्थितो तदात असमे इस्थाना निकले ददो दूतम पान अमस्त्रियह सुना यत्रा धरमो चतुस चायो हो दूत यह जो है जुआ इसमें कुली है पान किसी किसिम का पान मननाशा पान मतलब नाशा चाहे तुम दारु का नसा हो चाहे चिलम का नसा हो भां का नसा हो नासा तो नासा ही है, बिड़ी का निसा, सिगरेट का, पान का कोई भी निशा हर निसा का अंदर गुटका खाओ सब कली बिल्कुल बंद करना चाहिए नहीं हो तो बिल्कुल आद्मी नहीं मनेगा और नासा क्या है, सास्तु में है नासा जो है नासा बुद्धी को बिकृत कर देता है बिकृत नासा जो है बुद्धी को और दारू पीने वाले को जितना पाप लगता है नासा करने वाले को जितना पाप लगता है उतना पाप मुश्किल है लिखा हुआ है कोई भी निसा सब बंद दारूपियो चिलंप इस सब पाप है महापाप क्योंकि बुद्धी भर्ष्ट होई आता है निसा करके देखो बुद्धी भर्ष्ट होई आता है ना बुद्धी काम नहीं करता है ऐसा जो है दूद्ध पान हम बताया चारो अलग अलग किशिंग का नसा है सारे यह पानों का अंदर आता है इसमें कली है स्त्री यहां स्त्री प्रसंग जो आता है धर्म पत्नी छोड़कर जो भी है धर्म पत्नी छोड़कर बकी भी कोई भी स्त्री प्रसंग आए हमारा गोडियों विचार में तो और सुक्ष्म विचार है यह जो स्त्री इसको जोशित संगों बोला गया हमारा गोडियों विचार में यहां जो स्त्री स्त्री यह प्रशंगों यह बजार का लोग बैखा करेगा स्त्री प्रशंगों लेकिन हमारा गोडियों विचार में और शुक्समे विचार एक ओंसी शुख्समे बिचार है बहले इसमें विचार गया वोपजिन पर्ताया कि योषित मतलब भोगने वाला चीज योषित एजी सब्द है भोगने वालाचे इसको जो-शित बिला गया जो-शित ये जो विशे है इसके अब कोई किसम का भाग है जैसे कामेनी जोशित कामेनी जोशित ओ लेड़की कामेनी जोशित इसको बाद कांचन जोशित भैसा धन्दोलत ये भी जोशित है ये भोगने वाला चीज है कामेनी जोशित कांचन जोशित पतिष्ठा को भी जोशित बना गया पतिष्ठा हमारा ब को किसी का डिमाग नहीं जायेगा उस तक प्रतिश्ठा साध्रिष्टा सपचरमनी मेरे दीना टेट है ना रोगना दूस्सर मिले गये और हरीकता बोलने से अगर प्रतिष्ठा है तो हम क्या गरहें हमको चुटकारा दे दो हम तो जाते नहीं हम तो जाते नहीं मुश्किल से बहुत कम जगा जाते हैं ना जाये तो फिर भी वह बात गाली दें लिकाहवा हरी ला से गुरु वे श्रम को आदेश अधेश है तो इसमें अगल थोड़ा बहुत पतिष्ठा थाकर जी को दे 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 यह प्रतिष्ठा जशित जशित का डिवीजन हमने कर दिया क्या-क्या बोला कामिनी जोशित, कांचन जथित, पतिष्ठा जोशित, भोगने वाला जो चीज है, वही जोशित है, और तत कोई लड़की ने किशी पूरु उसको भोग करने का विचार किया, ओ भी जोशित संग हो गया, लड़की का लिए भजन करना मुस्किल हो जाएगा, समझा मेरा बाद किसी लड़की ने सोचा कि उसको हम भोग करेंगे, तो ये इसका तरफ से जोशित हो गया, और तत ओ लड़की जोशित संग कर रहे हैं, मिरा बाद सोचा हम, समझा मेरा बाद, बड़ा सुक्सम विचारा है, भोग का बिर्ति लेकर, शेबा का बिर्ति छोड़के, शेबा का कभी ऐसा मत करो, तो ये जो स्त्रियहा सुना, सुना मनदा प्राणी हिंशा, मांक्स खाएंगे, मांच खाएंगे, मचली खाएंगे, हिंशा करेंगे प्राणी को ऐसा, इस सुना, इसका अंदर में सुना, तो ये चाड़ों में देखो, बीचार करके देखो, परिखित महरा क्या दोस है कि इस चारो चीजों में तो आटोमेटिक कोली तो ही है तो तुरह तुस्तान इसमें है तो इसी चारो चीजों में रह जा चारो चीजों में और कोली ने रोया कोली ने बोला इतना छोटे जगा में कैसे हमारा गुजारा हो सकता फ्लैन्ट बड़ा छूटा है कैसे रह पाएगा यह हमारा लिए ज जाएगा बहुँ छोटा ठोड़ा बड़ा जाएगा दे दो तो जब ऐसा पर्थना की पुनोस्च जाच मानायम पुनोस्च जाच मानायो जात रूपम अदाद बिभू जातरुपम अदात प्रभु बीभु नहीं है प्रभु लिखावा बीभु ते है तो बीभु यह जो है जातरुपम अदात प्रभु यह प्रभु परिक्षित महराजी ने कली बार बार रोना दोना शुरू कर दिया और थोड़ा सा बड़ा जगा देदो नहीं तो हमारा मुश्किल है जेना ठीक है चल ततो ततो क्या किया ततो अनृतम मदम कामम राजो बईरंच पंचमम जातो रूपम अदात प्रहू इता दिये अनृतम जूटा जहां है वहां कली रहे मद अहंकार जहां रहें वहां कली काम रहे बृत्ति उसका अंदर में है रजो गून जहां रहे बईरंच पंचमम अमूनी पंचस्तानानी ही अधर्म प्रभवग कली ओत्तो रेन ओत्तो रेन उत्तरा का लड़का है इसते ओत्तो रेन दत्यानी नवसत तन निद्द निद्देशकित निद्द बसवास करना सुरू कर दिया परिखित महालज का आदिश के अनुशार जात रूपम अदाद प्रभू आता सोने जो है सोने एक चीज़ और दे दिया सोने चादी जो धन संपति जो सोने चादी उसका अंदर कली का प्रभेश अब यह जो है सोने चादी सोने ये सब धन्द उलत इसका अंदर कली का प्रभेश है क्यूं एक धन्द उलत का पीछे आटोमेटिक जूटा आ जाता है अनृतम मदम कामम रजो बैरंच पंचमम एक पाच चीज रहे गाई शत्रुता आ जाएगा लड़ाई एक चीज दिया ना हमको थोड़ा बढ़ा जाएगा दे दो ठीक है एक चीज दे दिया क्या है तो सोने चादी ओसब दे दिया दिया तो एक चीज किन्तों ये चीज दिया एक लेकिन इसका पीछे इसका जो बिचार है देखोगे इसमें क्या काचीज आये आईगा जूटा आजाएगा जूटा आजाएगा उसका अपट मद मद आंकार आजाए काम आजाएगा बहर सत्रुता आजाएगा सत्राजित का जो मुनी मिला था उसका पीछे क्या लड़ाई हो गया था कितना खुन खराबा हो गया दसमसकंद में आयेगा सत्राजित राजा को सूरज भगवान ने एक मुनी दिया सामन तक मुनी वो सामन तक मुनी का पीछे कितना लड़ाई हो गया हाई बाबatti기 कितना हंगामा हो गया बाब क्योंकि वो किष्णों को समापन नहीं किया किष्णों को समापन कर देते तो कुछ नहीं होता अब ऐसा है कि कोली चारोर प्रभाब कबजा कर लिया इसका बाद यह सब जह रहना सुरू कर दिया परिखित महाराज ने विचार की कि इसमें तो संत महात्मा जो साबधान है जो हर वकत सतर कर रहता है उन लोग के लिए तो कोई खत्रा है नहीं सतर कर रहता है जो सब सब हर वकत एकदम विचार बना के रखता है उन लोग के लिए कोई समस्था नहीं होगा उन लोगा लिए कोई समस्था नहीं है इससे छोड़ दिया कली को बहुत ठीक है चलो कोई बात नहीं और मधुमक्खी जैसे मधु को उठा उठा कर चैन करते करते लिए आते हैं ऐसा परिख्षित महाराज दे विचार करके कोली को छोड़ दिया चलो कोई बात और कोली महाराज ये जो परिख्षित महाराज गंगा का किनारे कैसे अपना सरीर को छोड़ा सुत्यदुक्ष्णे महाराज बोले जो बई द्रोवनास्तो बिप्लुष्टो नो मातूर उदरे मितहा माया का कोक में जो नहीं मड़ा नहीं क्योंकि भगवान ने रक्षा कर दिया अनुग गुरहाद भगवत हो शाक्षात अध्भुत कर्मनह शाक्षात अध्भुत कर्मनह अथात भगवान सकृष्णो का कीपा के द्वारा जद अनुग गुरहाद ये परिखित महाराज माया का कुक में द्रोणाचार्जों का जो लड़का जो अस्त्रो फेका था ये मड़ा नहीं उदर में ये जो है इसको इसका जो सरी छोड़ना बड़ा आद्भूत है ये परिखित महाराज जिसको ठाकुरजी ने स्वयम उत्त्रा देवी उत्त्रा मैया का गर्व से गर्व में रक्षा किया और उसका बाद जनम लेने के बाद आज उसका सरीर कैसे छुटने वाला है बले ब्रह्मकोपाद 누iques ब्रह्मन वेश्णप कोप अभिशाप ब्रह्मकूल ब्रह्मकूलावमानात ये आपका विचार आएगा ये तुमारा इसमें जरवरत का पुसंग में मैं किसी भी वस्तु से डरता नहीं हूँ बोला नाहंग विसंके सुरुराज बजरात नास्तार कुशूलात नजौम सदन्यात नागनार कुनीला है यह जो स्लोक है सुन्दर आएगा पंचम सुसंगे और हम डरते क्यों ब्रह्म कुलाव मानात ब्रह्म कुल का अवमानना से ब्रह्म कुल का कोई अपमान हो जाए हमसे दोस लग जा अपरात हो जाए तो यह साप से बहुत डरते पर इक ही ऐसा क्या हुआ बले ब्रह्म को पत्थिताद यस्तू ब्रह्म कुल का वो जो रिशिवालक जो है उसका साप लगा इसका प्रुशंगा आएगा भी और तक्खक इसको डासेगा और ये गंगा का किनारे बया सकी सिशो बया सकेर सकेर जहू सिशो गंगायम स्वाम कले वरम सुखदेब को स्वामी के जो सिश्व है ये गंगा का किनारे अपना स्वरीर को छोड़ दिया आप यहाँ प्रश्ण किया कि कैसे ऐसा कैसे हो पाया ये तो महाँ भागवत है इसका सोरीर कैसे चुड़ गिया ऐसे कैसे हुआ बले इसका पीछे कारण है हम संखेप में बता रहे हैं बले एक दफे परिख्वित महराथ जंगल को गए वाँ मृगया करने के लिए राजा लोगों का ये नियम था जुद्धों का प्रेक्टिस करने के लिए मृगया था जंगल में जहना पड़ता पर ये खुत्रियों लोगों के लिए ये नियम था राजा लोगों का जंगल में गए जंगल में भटकते हुए और इतना प्यासी बन गया भूके प्यासी प्यासा बन गया उसके बाद ढूंदे रूंदे कोई पानी नहीं मिला बिल्कुल तो एक समिक रिशी बोलके रिशी है एक समिक रिशी का आस्तरम को पहुँचे और समिक रिशी का पास पार्थनक की हमको थोड़ा पानी पिलाओ ऐसा लेकिन समिक रिशी भजन में थे एकदम पड़ा स्थानोत त्रयात उपरतम यह जो है एकदम निर्विकल्प समाधी में चला गया था ऐसा अवस्था में इसका होस नहीं था बाज्यो बस्तु शप्नो शुशुप्ति तीनो अवस्था है ना बाज्यो जगत है यह और सो जाओ तो सपने में आए और शुशुप्ति इसका उपड़ है हाँ सब पार कर लोगे तो एकदम निर्विकल्प हो जाए ऐसा अवस्था रिस्था को पता नहीं चला की शाक्षाद परिखित महराज आये हुए है रिस्थी का कोई दोस नहीं कोई कसूर नहीं है लेकिन परिखित महराज का अंदर में थोड़ा गुस्था आया इसका इसके भी रहस्य है बोले हम आया अभी उत्तर नहीं दिया कोई संभासा नहीं किया तो ऐसा करके थोड़ा गुस्था आया पानी तो नहीं मिला कुछ नहीं मिला तो एक साप मड़े हुए साप को एक मड़ा हुआ साप को क्या किया अपना धनुक से उठाया ऐसा करके और रिशी का गले में डाल दिया रिशी का गले में डाल दिया और डाल के चला गया कहां राजदानी को चले गए और बाहर का दुनिया का आदमी बैक्षा करता है जुसका कोई पता नहीं और महराज परिखित महराज जो महाभागोत है इतना बड़ा वैशनव है वो कैसे ऐसा उल्टा काम किया जो कभी भी गुरु वैशनव सन्यासी रिशी मुनियों को कभी भी अपमान अपमान नहीं करने वाला वो कैसे किया है ऐसा कैसे संबब है तो कोई कोई आदमी बैजार का आदमी सब बैक्षा करते हैं यह कोली काल वो जो राजा का माथा में जो मुकुट था मुकुट तो सोने का बना हुआ था वो मुकुट का अंदर में कोली प्रविष्ट है करो कि सोने इस रने चादी में कोली को स्थान दिया था कोली वो मुकुट का अंदर सोने से सोने से बना हुआ था उसका अंदर प्रविष्ट हो गया कली इसके परिखित महालाज का जिमाग खराब हो गया ऐसा बैक्षा करता है बहुत आदमी लेकिन उचीद बैक्षा नहीं हुआ उचीद बैक्षा नहीं है यह क्यों पहला कोश्चन तो है जे कुली जो है कुली का कुली का हम्मत कैसे हुआ यह जो आपका जो मुकुट है मुकुट का अंदर कैसे घुसा यह मुकुट जो है यह मुकुट किसका है मुकुट का बिचार करो मुकुट यह मुकुट है किसका है जोरासंदो का मुकुट हाँ और स्वयंग किश्ण रहते हुए प्रशंग है महावारत में ये मुकुट को भगवान स्रिकिश्ण स्वयं डाल दिया जुदिश्चीर महाराज का सर पे जो चीज स्वयंग किश्ण भगवान ने दिया है उसको अंदर मया नहीं रह सकता रह सकता जहां किष्णों तहां नहीं मायार अधिकार जो मुकूट अभिशेक का सयम अभिशेक का समय शाक्षात कृष्ण भगवान उपसित्थे उसी समय और मुकूट को डाल दिया था सर पे कौन कृष्णों जोची साक्षात कृष्ण भगवान ने दिया है उसका अंदर मे कली का अधिकार नहीं हो सकता हो सकता? नहीं हो सकता ये मुकूठ है परिख्षित महाराज के सर पे तो उसका अंदर में कली प्रवेश होना संबब नहीं है तो कैसे हुआ? बहले ये एक राज है टिका कारों ने सुन्दर बैख्या किया बोले परिखित माराज स्वयम में बोले हैं कि हमारा जिंदेगी में ऐसा कभी नहीं हुआ ऐसा कैसे हो गया टिकाकारो ने बताया कि परिखित माराज को परिखित माराज के द्वारा सिमत भागवाजी महापुरान का मने स्थापना करने के लिए एक भाना बनाया बहाना एक बहाना बनाया ठाकुर जी परिखित महाराज का अंदर माया देभी इच्छा करके ऐसा हालत पैदा कर दिया मुहों डाल दिया माया देभी ये महा माया जो है महा माया जोग माया का एक लिला ये महा माया का अधिकर नहीं भक्तों का अंदर जोग मया इच्छा करके कराए जोग मया सोचे हाँ अगर ऐसा हालत पैदा कर दे तो परिखित मया सब छोड़के गंगा के ना बैचे और सुखदेव गुसमी तो आके भागवत का था प्रोशन करें इच्छा करके परिखित महाराज का अंदर में जोग मया एक ऐसा प्रभाब लगा दिया लगा दी थी जिसके द्वारा परिखित महाराज का अंदर में बीचार में थोड़ा भेदा गया था उसी समय के लिए इस बात का बहुत सरा अफसुस किया परिखित महाराज जो अब राजधनी को चले गए उदर जाके ऐसा करके अफसुस किया हाई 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 हमने क्या किया है यह हमने क्या किया यह तो जिंदेगी में हमी कभी नहीं किया ऐसा कैसे कर दिया बार बार अफसुस किया और ये भागवत में ऐसा विचार है कि लिखा हुआ है पस्ट लिखा हुआ है अभूत पुरुबो सहसा खुतिड़ भ्याम अर्दितात मनह व्रामनम प्रत्त अभूत ब्रह्मनो मत्सरो मन्नु रेवचवा शातू ब्रह्मरिशेर अंसे गतासू मुरगम रुशा है बिनीर्ग अच्छ ना धनु टंक्या निधायोечат कि बले अभूत पुरुब्बो सब्दों का माने क्या है अभूत पुर्बो माने क्या है अभूत पुरुब्बो माने जाया है जो जिन्द कभी भी नहीं हुआ अभूत पूर्वो पूर्वो में कभी दिखा नहीं गया जिन्दिगी में ऐसा हुआ ही नहीं कभी अभूत पूर्वो सोफ़सा ये परिख्षित महारशा अंदर भूक और प्यास लग गया महापुरूश का वो जो महाभागबत का बिचार करो तो उसमें भूख प्यास में कोई कश्ण नहीं होता, लिखावायना, उत्तम भागवत कोन है, करिष्टो, बश्णकोन कॉन करिष्टो साथू, मद्धम अधिकारी और उत्तम अधिकारी, उत्तम अधिकारी में भी वीचार है बहुत सारे, उसमें लिखा हुआ न खुधा तिष्णा में उसका कुछ नहीं होता लेकिन परिख्षत महाराज का हुआ क्यों जब परिख्षत महाराज के बारे में लिखा हुआ है ये शो महाभागवत हुआ परिख्षत महाराज के बारे में लिखा हुआ है इसो महाभागवत लेकिन ये महाभागवत का तो ऐसा नहीं होने चाहिए क्यों ऐसा हुआ इसका उतर दिया अभूत पुर्व सहसा खुद तेरा भ्याम आर्दित आत्मनहा ऐसा खुद खुदा तुष्णा में इतना कश्ट उपस्तित हुआ सहन करना मुश्किल हो गया उसी टाइम के लिए ख्यान भड़ के लिए और दिमाग में थोड़ा ठाकुर जी ऐसा कर दिया कि उसको इसी का बहाना लेकर भागवाजी महापुरान हमारा जगत में आए नहीं तो आना आना संभब नहीं जैसे वाइकुंट पारसद जय विजय है जय विजय का बारे में बोला सास्ता में लिखा हुआ है जय विजय तो वाइकुंट का पारसद है तो जय विजय का दिमाग क्यों खराब हुआ क्यों खराब हुआ भागवान से कुछन वो जो है नारायन जो है उधर बाइकुंठ वो जो चतुस्वन को बोले हमारा इच्छा से हुआ चतुस्वन बड़ा दुखी भए हम तो साप दे दिया हमको खमा करना ठाकुजी बलना ये महरा इच्छा से हुआ मैंने तुम लोग मैं तुम तो एक इंस्टूमेंट हो हम साप दिलवाया ताकि जगद में जाए मेरा साथ लिला होए ये लिला है नहीं तो बैकुंठ परसत का अंदर में अहंकार आगिया उल्टा कर दिया संबब नहीं है तो ये जो परिखित महराज का अंदर ये जो तुम्हारा विचार से जो कोली का प्रभाब आया ये बिल्कुल सच्चा नहीं कोली का प्रभाब बिल्कुल नहीं आया ये ठाकुर जी का ही एक लिला है ऐसे करवाया कि जैसे सिवाद भागवाजी महापरान का प्रोचन जगत में प्रोचार हो जाए इसका लिए ऐसा किया अब बाद में क्या क्या परिखित महारा रासधानी भी आए बड़ा दुख किया अफसोस किया इतना अफसोस किया कि रोना सुरू कर दिया हाई हमसे कैसे ऐसा बन पाया हाई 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 यह हमने क्या किया कभी तो हमारा ऐसा नहीं हुआ जिन्देगी में ऐसा कैसे हो गया करके बड़ा अफसोस किया परिखित महाराज जे परिखित महाराज बड़ा अफसोस किया और अपने आप पर धिकार दिया बजे ऐसा धिकार दिया अद्दविवर अज्यम बलमृद्ध कोशो प्रकोपीत ब्रह्म कुला नलो में दहतु अभद्रश्य पुनार नामे अभूत पापियोशी धीर दिजो देव अगभ्या बहुत पानिस्मेंट हमारा जिन्दगी में शास्ति दिकार दिया दिकार हमारा जिन्दगी में ऐसा ठाकुर जी मेरे लिए शास्ति का ववस्था करे को हमारा जनम जनम पे ऐसा बुद्धी खराप ना हो कि ब्राह्मन वैश्नाप गुमातास रिशी मुनी किसी को कोई कश्च ना पहुंचे हमारा दारा ऐसा हो जाए बोलो अगर इच्छा करके अगर अपमान करके आया रिशी को तो कैसे ऐसे बुद्धी होता इसका पूरा साफा प्रमान है वो इच्छा करके किया नहीं था अच्छानक हो गया ठाकुर जी करा दिया उसो नहीं तो होगा नहीं न राम जी का भी लिला में जो कोशलान नंदन राम इसका भी बड़ा भाड़ी बीचार है सुन्दर कोई के ही जो ये बोर को मांगा इसका पिज़े गुप्त रहस्य है एक रामायनी बाबा है वो बड़ा सिट्वमात्मा हमको बहुत प्यार करते से अज़ो द्झा अब नहीं है सुरी छुट गया रमायनी बाबा इतना सुन्दर देखने में हमको बहुत प्यार करते थे जब भी उसका साथ अज़ो अज़ोडा में देखा हो कलकता में आते थे बहुत बड़ा बड़ा अदमी को दिख्षा दिया हम देखा करने हमको कापर देते थे महाराज आप ले लो कापर पुर्णा मी आप संत हो हमको दे रहे नहीं आप ले लो बड़ा सुक्षो बिचार है इसमें कोई केई जो ये बढ़ को मांगा था इसका पेचे भी राम जी का इच्छा है गुप तो रहसे है रामान का जब बिचार हम करेंगे तो आए आए राम जी का ऐसा ही बिचार है राम जी मैं याको बोले क्योंकि कोई सल्ला से कोई केई देवी इतना प्यार करती थी को उसल्ला से बढ़ कर ऐसा ही बिचार है हर बकत कोई केई काकल में गुद्धी पे वो केई केई कभी भूल से भी ये नहीं कर सकता ये तो एक बहाना और इसमें बिचार है राम जी स्वायम मुले मैया आज तुम्हारा साम ने ऐसा दान मंगे तुम दोगी बल तु जो चाहिए हम दे बल ऐसा ऐसा करना है हमारा कोई लिला है हम जाएंगे जंगल में बल देखो हाँ कर लेंगे अब देखो मैया पूरा जगत तुमको नफरत करेगा घिना करे कोई केई नाम पर लोग ठुकर दे यह साइन कर सकोगी लहां करे रहस्य है इसका अंदर विचार है और यह जो है परिखित माराज का अंदर में जो भाव है हमने बैखा की है सही बैख्षा है कि कभी भी गुरु विष्टव ब्रामों का अपमान करने का कोई विचारी नहीं है इसका अंदर में उसका खांदान में सबाब नहीं है कैसे हो गया इसका ही बोला अद्दव रज्यम बलमिध कोशम प्रकोपित ब्रह्म कूला नलो में दहतु अभद्रश पुनर्ना में अभूद पापियो से धीर दिजो देव गभ्या धीर जो रिशिमनी है धीर दिजो ब्रह्मन वैश्नव गव माता और जिन्देगी में कभी भी ठाकुर जी हमको एक सबक سिखा दे कभी भी हमारा बुद्धी ऐसा करापना होए इसका प्रमान ये है इसके द्वारा प्रमान होता है जे इच्छा करके परिखित माराज नहीं किया इठा कुर्जी ने करवाया अब अचानक उधार से अब ये जो बच्चा है कौन बच्चा सिरिंगी रिशी समिक रिशी का लड़का है रिशी तो भजन कर रहा था और किसी ने खबर दिया बच्चा झो है बच्चा खिल रहा था कहां दूरी जगा अपना रिशी बालोकों के साथ खिल रहा था अचोनक एक बख्ती जाके एक बच्चा जाक रहा ए तुम्हारा भी पाग पीता का अफमान हो गया किस ने किया भूला देखो तो सही जाके राज तो है तो रेशी ब्रह्मत्ते ही है रिशी बालग है न रिशी बालग ब्रह्मत्ते यह देखने में भच्चा है लेकिन ये है तो रिशी बालग कर तप defendant नहीं कि ए उसका कि बाल doing इतना फो गंत परिक्षित महाराज को मैसेज आना चाहिए ना कि उपको साप मिला जो राजा ऐसा किया हूँ राया कि साथ दिन का अंदर इसका प्रांच तक्षों के दारा दंख्षन होके तक्षों करें और इसका सोरी छुड़ जाए साथ दिन को अंदर ऐसा करके जब साप दे दी तो अब परिक्षित महाराज का पास खबर आया कि सिरिंग रिशी ने आपको साप दे दी स्वमिग रिशी का लड़का ऐसा साप दे दिया कि आपका सरी साथ दिन का अंदर छुड़ जाए तक्षक दंशन करें तो परिक्षित महाराज बड़ा प्रशन भए बहले बाह इसी का ही तो पर्थना में पर्थना कर रहा था ना परिक्षित महाराज तो इसी का पर्थना करता है ऐसा सबक सिखाए मेरे को ऐसा सिख्षा दे ठाकुर जी कभी ऐसा ना हो पाए जब ऐसा बोले तो अचानक एं मेसेज आ गया खबर आ गया कि देखो आपका सरी चुटने वाला है आपना बैवस्था कर लो साथ दिनों का अंदर आपका सुरीर छोड़ जाने वाला है आप बैवस्था कर लो ऐसा जब किया तो परिखित महाराज का बड़ा आनंद हुआ आप अच्छा हुआ अब अच्छा हुआ मैं जो अपराद किया उसका एकदम बिल्कुल सही सास्त्री मिले सौसादु मेने नौचिरेनो तक खकानलम प्रशक्तस बिरक्तिकारणम परिखित महाराज है बोले अच्छा आपको बोले अज संसाचर के चले जाओ जाओगे हरे दिर महाराज हम कैसे जाए लेकिन जिन्देगी में किसी का जिन्देगी में ऐसा घटना हो गया कि संसर पूरा पूरा एकदम कड़वा हो जाए तो चला जाएगा संसर चला जाएगा संसर अगर कड़वा हो गया बस करो महाराज संसर हमको नहीं चाहिए ये परिखित महाराज बोल रहे हैं ये तक्खक का जो दंसन होने वाला जो बात है परिखित महाराज कह रहे हैं कि तक्खक दंगसन करने वाला जो बात है ये तो एक बहाना है ये तो एक बहाना है इसका हमारा डबल लाब हुआ इसमें क्या हुआ हमारा तो ही जो राज्जो राजधानी का चक्कर में हम अपना जिन्देगी को समय दिया वो छुड़ गया और मन को अगर शांत बना ले गुरू मिल जाए तो ठाकुर जी भी मिल सकता है अब हम तो समय आया हमारा सुजो गया जैसे नुएमिस छित्रों में हजारों साल का यग्ग का आईजन किया रिशी मुनियों ने बाद में सिकार किया स्वयम बले ये तो एक बहाना है शक कथया हरे हे बज़े कथा कथा का अबसर मिला हरी कथा का अबसर मिला हजारों साल साथ जो जग्ग का आईजन ये तो एक बहाना है कथया सक्षन हरे हे लिखा वै हरी कथा का अबसर हमारा जिन्दगी में मिल गया परिक्षित महाराज ने भी बोला ठीक है कोई बात नहीं अगर शाप आ गया तो ठीक है ये साब है ये साब के द्वारा क्या हुआ बले हमारा बिरक्ती का कारण हो गया हम राज्ज राजदा ने छोड़के परिक्षित महाराज का की बले चला गया कहा पूरा गंगा का किनारे कहाँ शुक्तल खेत्र शुक्तल खेत्र में पहुँच गया परिक्षित महाराज परिक्षित महाराज पहुँच गया और जाके गंगा का किनाड़ बैठके एकद्व आसन लगाके बैठ गया और जितना सारे रिशी मुनी है सारे रिशी मनी सब उधार पहुँच गए तत्रो उपजगमुर भूबनम पुनाना महान भाव मुनयोह ससिश्या प्राएन तिर्थावी गमा पुदेश्वई स्वयम ही तिर्थानि पुनंती संता ऐसा बड़ा बड़ा संत महात्मा है जो तिर्थो को भी तिर्थो बना देता है तिर्थो क्या है तिर्थो को भी तिर्थो बना देते हैं काल चर्चा किया था बीदुर जी का बारे में जुदिश्शीर महाराज बोला भबद भीदा भगवता तिर्थी भूता स्वयम प्रभ भीबो तिर्थी कुरुवन तिर्थानी सान्त स्थेन गदा भृता स्वयम थाकुर जी आपका अंदर में हैं आपका मापी एसा बड़े-बड़े साधु महात्मा तीर्थो करने के लिए जाता है वो किसका कारण क्या है बहले तीठो को तीठो बना देते हैं तीठो को तीठो बनाने वाला सारे मुनिरिशी आ गया उधर अत्रीर बसिष्ट चबन भरद बजे सरद वान अरिष्ट नेमिर भिगुर अंगिर अंगिरास्च परासर गाधिसूत अतो राम उकत्थ इंद्र प्रमदह सूबागु मेधातीथिर देवल अरिष्ट सेन भरद राज गौतम पिपलादह मैत्रयो ओर्वह कबशह कुम्म जोनिर दैपायन भगवान नारदस्च सारे जितना सारे बड़े बड़े रिशी मुनी है साभा अ गया बरद राज वसिष्टो चबन ओर बिश्व मित्यों गाधि शुतो जो है साभा पूरा वलकों बुलाया महा इसका अंदर में ठाकुरजी जैसे पिरनां रैसा करता है ठाकुर तो चलो सब चलो परिखिद महाराज को अधर बैठा हुआ है पर अधर कई रहे सुकताल खेत्रो वहां सारे मुनी रिषी पहुँच गए और यह जो परिक सुकदेब गुस्वामी सुकदेब गुस्वामी अभी पार्थना कर रहे कि आप तो रिषी मुनी है आप बताओ कि हम हमारा जिन्दगी का सेश है मातरो साथ दिन हमारा जिन्दगी का सेश है साथ दिन इस साथ दिन का अंदर हम कौन सी साधन करे जैसे हमारा सरीर मुक्त होके ठाकुर जी हम निकल जाए जगत से कौन सी ऐसा साधन है कुछ बताओ ऐसा साधन जैसे हमारा परम मंगल हो जाए करिकित महाराज ऐसा ऐसे तो बिचार करके देखो परिकित महाराज का जिन्देगी में साथ दिन का टाइम मिला लेकिन तुम्हारा दिन के तो साथ मिनिट का भी कोई भरोसा नहीं है परिकित महाराज को एक सार्टिपिकेट मिला था अभी तुम्हारा सरी चुटने वाला नहीं है साथो दीन बाकी है साथ दीन का अंदर आप ऐसा ववस्ता कर सकते हो कि जिसके आपका परमंगल हो जाए लेकिन आपका तो कोई भरोसा ही नहीं है साथ सेकेंड का कोई भरोसा नहीं परिक्तमा आज तो साथ दीन का भरोसा है साथ दीन का अंदर शरीर नहीं जाने वाला लेकिन आपका तो कोई साथ मिनिट का साथ सेकेंड का कोई भरोसा नहीं कब्भी चले ही जाए और वीचार करके देखो हम सभी का सरीर सातों दीनों का ही अंदर तो जाएगा सम्मंगल बुद्ध विश्वत सुकर सनी ग्रवी सबका सरीर सातों दीनों का अंदर ही तो जाएगा जाएगा ना अब ऐसा विचार तो यह जो है परिखित महाराज बैठे हुए हैं और पार्थना कर रहे हैं और एक एक रिशी कह रहे हैं कि महराज ऐसा करो तो आपका मंगल होगा और दूसरी सी बोले महराज ऐसा करो तो आपका मंगल होगा इतने में क्या हुआ शाक्षात सुकुदेब को स्वामी ननननन कृष्णो स्वयम सूख है भागवत का महिमा में हम वो महिमा का चर्चा नहीं किया पहले सेशन में जो चर्चा वहाँ दो किष्णिम का भागवत का महिमा बताया था थोड़ा टाइम भी ज़्यादा था उसमें बताया था कि नननननन सूख जो है वो शाक्षात कृष्णे ही है नननननन कृष्णो जो है शाक्षात सूख है नननननन कृष्णो स्तू शाक्षात सूख शुगव गोस्वामी शुगदेब गोस्वामी के रूप पकर कर आए अब इदा जो है शुगदेब गोस्वामी और आ गए धीरे धीरे कहा कुन ठाकुर जी फेरो ना दिया और पहले हस्तिनापूर गए हस्तिनापूर मीराथ मीराथ स्टेशन में उतर के हस्तिनापूर जाना पड़ता 20 किलो मेटर और हस्तिनापूच जो सहर है उसका एकदम नज़िक गंगा का तठ है हस्तिनापूच सहर गंगा का किनारे किनारे थोड़ा आगे चले जाओ तो अब आएगा क्या शुकताल खेतरो गंगा का किनारे किनारे चले जाओ सहरे सहरे तो आपका आएगा क्या शुक्ताल खेत्रो जहां सुखदेब गुस्वामी जी ने परिख्षित महारच को भगवत सुनाई वो पवित्र खेत्रो है अभी भी है शुक्ताल खेत्रो हम बहुत बार गए और पहुपाज जी भी सुक्ताल खेत्रो में वो जो सुगदिप उस्वामी का आसन है उसे बैठ कर पहुपाजी भागवात का चर्चा की और हमारा मापी छोटा आदमी भी थोड़ा भोत की है जो भी है और ओज है उधर गंदा का ओर उत्तर दिशा होकर परिखित महाराज बैठ गए परपबेशन कोई खाना पीना कुछ नहीं है बिल्कुल वैट के ठाकुर जी का चिंतन करते करते स्वरीद छोड़ने का वीचार है सातों दीनों का अंदर सातों दीन तो काफी जैसे खटंग महाराज का चर्चा हम किया था खटंग महाराज का दो घड़ी पचा था एक घरी चपिस मिनिट ना दो घरी 48 मिनिट और अपना राजवेस है अपना सब कुझ है वो छोड़कर जाने में लग गया थोड़ा टाइम अब बाकी जो सेश शमय था उसी का अंदर ठाकुर जी का चरण में मन को प्रविष्ठ कराया और ऐसे देवतालों को भकत है देवतालों का सिरवात तो पहले था ही और बास ठा ठाकुर जी प्राप्त हो गया खटांग राजा क्या किया इतना कम समय है इतना कम समय है इतना कम समय का अंदर ठाकुर जी का चरण को प्राप्त करके चले अब परिखित महाराज तो साथ दिन बाकी है बहुत दिन काफी और साथ दिन का अंदर जब परिखित महाराज का पास उसका पहले तो बड़ा अप्शुस किया परिक्षित महाराज बड़ा धिक्कार दिया अहू बयम धन्यतमानिपानम महत्तमानम अनो ग्रोह सेला राग्याम कूलाम ब्राह्मनो पाद सोचाद आराद बिस्त्रिष्ट बतो गरह कर्मो आए दुराचारी हम तो दुराचारी है राजकुल में आकर ब्रामन गन यहां कि ब्रामन गन जहां हमारा मा फी पापिष्ट है यह आना भी उननोग अल Argu मुश्किल है इतना पापिष्ट है दिख्का लगाते हैं ऐसी कह रहे हैं आज हम धन्य हो गया जहां बन्य धन्य अहो वैं धन्य तमा निपानम महतमानम अनुगुणियो सिला महत तमानम अनुगुणियो सिला रज्या कूलं भ्रह्मन पाद वसोच है अरद्बि 우린 सिस्डम बतो गर्ह कर्म अँण हमारा इधर आके आप लोग अपना चरन को दر्शन कराए हैं इतना बढ़ा महतमा है आप उच्छा जोब यह बिग्य पूर और उदर जाके गंगा का किनारे बैठ गया बैठ के अभी बोल रहें कि ऐसा करें जे दिजो अथात ब्रामौन का रिशी कुल का तो सब जो समिक मुनी का लड़का उसका तो विशाब लगा बले ठीक है कोई बात नहीं दिजो पो सिष्टो कुहकख स्तुक तक्षकोबा दसतु अलम गायतो विश्णु गाथा वो दक्तखक जो है हमको दंशन कर ले कोई अफसोस नहीं है लेकिन आप लोग किर्थन करो हरी किर्थन सुमनाओ किष्णु गायतो विश्णु गाथा गायतो विश्णु गाथा आतात कृष्ण का किर्टन चलते रहे दसतु अलम खुब दंगसन करे, खुब काटे हमको तक खक गाय तो विष्णु गाथा विष्णु का किर्टन गाते-गाते हम सोरी छोड़ देंगे, कोई डर का बात नहीं इधार जो है सरवे भयम आरिशी मुनियों ने विचार बना लिया कि हम लोग ये शुकताल खेत्रों से जाएंगे नहीं क्यों? इधार जो है परिखित महराज महा भागवत है सोरीर उसका चुटने वाला है जरूर इधार ठाकुर जी का एक लिला जरूर होगा सरवे वयम तावद या अस्माहे अथो कलेवरम जावद असो विहायो लोकम परम बिरजस्कम विसोकम यस्सतियम भागवत प्रधान हा ये भागवत प्रधान महा भागवतों में अगरगन्य जो है महा प्रधान है उजब तक अपना सरीर को छोड़ कर ना जाए तब तक हम लोग यह जागे हिलेगा नहीं तब तक हम लोग यहाँ बैठे रहें क्योंकि यहाँ प्रशंग आएगा ठाकुर जी का हरिक अथा का प्रशंग जरूर आएगा अथ इतने में क्या हुआ परिखित महाराज का समने शुक्देब को समय आ गया कोई बुलाए नहीं अपने आप आ गया इधर बताया परिख्षित महराज कैसे आई बले ऐसा जो बिचार चल रहा था कैसे परमंगल होए इतने में परिख्षित महराज आ गया परिखित महाराज का सामने किसी को पता नहीं ये इतना बड़ा ठाकुर जी का निजी जन है अलक्षलिंगो निजलाब तुष्ट विर्तस्च बाले रबदूत बेश अबदूत बेश मतलब कोई कपड़ा पपड़ा नहीं है नंगा बाबा नंगा बाबा है तत्रा अबबद भगवान वैश पुत्रो जद्रिच्छ या गाम अटमानो अनपेक्ष कहा प्रिथिपी परजटन करते करते ठाकुर जी का इच्छा के द्वारा ही इधार पहुँच गये कहां शुक्ताल केत्रों में गाम अटमानो अनपेक्ष कहा किसी का उपर इसका कोई बिल्कुल नजर नहीं है किसी बुस्तु और बैक्तियों में बैसा पहुँच गया वहां सुक्दिब गोस्वामी उसको बच्चा लोग सब धूली दे रहा है धूली दे रहा है और नंगा बाबा आए गये हो लंगा बाबा आए गये हो बच्चा लोग पता नहीं कि इतना बड़ा मात्मा है वह लंगा बाबा है ऐसे बच्चा लोग पीछे-पीछे भाग रहा है और शुक्दिब गोस्वामी आके यहां पहुँचे बच्चें तत्रा अभवद भगवान वैस पुत्त जद्धिछे गाम अटमा नाम अनपेक्ष कहा अलख्ष लिंग निजलावत उस्ट बितस्च वालाईर वदू थबेशह त्वाम दास्ट वर्ष सुकुमार पादोरू करो पजे त्वाम दास्ट वर्षम सुकुमार पादो करोरू बहवांश कपोल गात्रम चरवाय तक्ष उन्नसत तुल्य करनो सुब्राननम कम्भू सुजात कंठम निगूड जोक्तम पृतर्टंड वक्षशम आवर्त नाभिम बलिगल वुदरंच दिगंबडम बक्रो विकिर्नकेशम प्रडम बाहुं समरत्तमाभं शैमम सदापिब्बवयंग लक्षा स्त्रीनम मनग्यम रुचिरसमितेन प्रत्तृत्तितास्ते मुनयो सासने भ्यो सालक्षन अग्या ओपी गूरबर्चसम बले इस लोगों का माने हम थोड़ा बता दे प्रडम बले ऐसा सुन्दर देखने में जैसे लिए किष्णो सयम आया है किष्णो का संदर जो आसुद्ध एक ही है अब जब आए स्त्रीनम मनग्यम रुचिरसमित मनग्यम रुचिरसमितेन कोई माता जी देख ले तो नजर नहीं हटा पाईगी इतमा सुन्दर है देखने में और चूल यो है बाल यो है बिखरे हुए हैं दिगंबरम बक्रभिकिरनकेषम पड़ंब भाहुं फूल गुटना तक अपना हाथ जो है महापुरूश गुटना तक अपना हाथ चला गया इतना लंबा है इतना सुन्दर पिर्तुटुन्द वक्षशम और ऐसे सुपिब्व वक्षटल वक्षटल इतना चवड़ा कितना सुन्दर सोले साल के उमर है तत्रा वबद भगवान बैस पुत्रो जद्रिच्चया गाम अटमानो नपेक्षगा अलक्ष लिंगो निजलावतुष्ट बृतस्च बालई रवधूत बेशह त्वाम् दास्ट वर्सं सुकुमार पादु करोरु बहवं सकपोल गात्रं चारवायतक्ष उन्यसत उल्यकरनो सुब्राननं कंभु सुजातु कंठं निगूड जक्तं पृतुटुंद बक्षशं आवर्त नाभिं बलिगल उदरंच दिगंबरं बक्रविकिरनकेशं प्रलं भाहुं समरात्माःं श्यामम सदा पिबबयो अंगलक्षा स्त्रीनाम अनग्यम रुचिरास्मितेन प्रत्त्तितास्ते मुनयो सासनेभ्यो स्तलक्षनाग्या उपी गुरवर्चसम जितना सारे रिश्यों का जुन्डू हक खड़ा हो गया सोले साल का लड़का है बच्चा सोले साल का लड़का आ गया सारे रिश्यों का जुन्डू हक खड़ा हो गया क्यों ऐसा बले ऐसा ही प्रभाव है सुग्देब गुस्वामी का शुग्देब गुस्वामी जब आए बाबा परबाबा भरद्राज वसिष्टों लेकर सारे पराशर भौमो धौमो सब सब खड़ा हो गया से क्यों ऐसा हुआ बले ये लोग शुग्देब गुस्वामी कोन है इसका पता था यहां लिखा हुए बहुए ये लक्षन अग्या ये जो लक्षन है हो सके कि वो नंगा है हो सके उसका कोई कपड़ा नहीं कुछ नहीं है सारा सरी धूला से मलिन है चूल विख्रे हुए है पागल जैसा फिर भी सारे रिसियों मुनियों को पता है वो कौन है इसलिए सन्वान देने के लिए खड़ा हो गया पूड़ा और उसका बात जो प्रशंग आये सायंकलिंग ओदिवेशन में आये सायंकलिंग ओदिवेशन में आभी परिखित महराज पहुँच गए भागवत का थाकत आनंदी आनंद लेहर चलेगा भी परिखित महराज का सामने शुकदेब गुस्वाई पहुँच गए प्रशंग आएगा परिखित महाराज आपना सर को राजा शुक्देब गुष्वामी के चरण में राक कर पढवंग्षो गुरू आप ही मेरे को मेरे को बताओ किस साधन करने से हम जल्दी से जल्दी अत्व साथ दिनों का अंदर हम चले जाए कौन सी साधन है ऐसा बताओ अर्थना लेके हमारा बचन को विष्वाम दे रहा हूं अतो प्रिच्छा में संसे धिन योगिनाम परम गुरुम् पुरुश सेह यतकार्यम् मृयमान ससर्वता वांचा कल्प दुरुष्यके पासिंद व्यवचा पतितानंग पावन भविष्ण भ्योन भोन